गुलमर्ग में एवलांच आने से हड़कंप मज गया और इसकी चपेट में कई स्कीर भी आ गए है एक की मौद भी हो गई है तो बर्फ के बीच कई स्कीर के फसे होने की आशंका भी है जिस तरह से बर्फबारी यहां हुई है वो काफी अच्छा मौसम अना चाता है एडवें कि नीचे दबे हो सकते हैं एक स्कीर के मौत की खबर है जबके कई और लोग बर्फ के नीचे दबे हो सकते हैं अब है यह बर फिला दोफान जिसकी चपेट में आने से स्कीर की मौत हो गई और आप देख सकते हैं यहां पर हर तरफ से बर्फी बर्फ दिखाई दे रही है रेस्क्यू ऑपरेशन हेलिकॉप्टर के जरीए आप देख पा रहे होंगे कैसे हलिकॉप्टर की बदक से जो देखा जारा है कि कहां कहीं आसपास जो लोग फसे हुए उने रेस्क्यू किया जाए कि यहां पर मचा स्कीन के लिए लोग इखटा हुए थे यहां पर स्कीन करने के लिए और ऐसे में इस बर्फी लिटुफान में फसकर रेकी मॉट हुए और बाकाइदा जो रेस्क्यू ऑपरेशन है उसके लिए हलिकॉप्टर के मदद ली जा रही है न्यूज 18 मध्यप्रदेश चतीजगर पर यह एक्स्क्यूजिव तस्वीर है इस फक्त आप देख रहे है रेस्क्यू ऑपरेशन चलाय जा रहा है अब तो कोई काम्यावी मिल जाली नहीं है माना यह जा रहा है कि बर्फ में कई लोग दबे हो सकते हैं एवलांच की जपेट में कई स्कीयर आए और एक की मौत की भी ख़बर है हेलिकॉप्टर के जरिये यहां रेस्क्यू ऑपरेशन चलाय गया यहां लोकर एक छोड़ी से ब्रेक के लिए